मैं रामनिवास आचार्य श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आज मैं आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अंतर्गत भारत की पूरब की ओर देखो नीति से पूरब में काम करो नीति तक के बारे में मैं आपको बताऊंगा। अपन विचारों का आदान प्रदान करेंगे, चर्चा करेंगे। कृपया इसको ध्यानपूर्वक सुनने की और समझने की कोशिश करेंगे, ऐसी मैं आपसे आशा करता हूँ। आसियान, दक्षिणी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ, Association of South East Asian Nations, ये दक्षिणी पूर्वी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ है और इसके दस सदस्य देश हैं जो इस प्रकार से हैं: Indonesia, Brunei, Laos, Cambodia, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। उन्नीस सौ सड़सठ में 1967 में दक्षिणी पूर्वी एशिया के पांच देशों ने क्षेत्रीय सहयोग के उद्देश्य से आसियान नामक असैनिक संगठन का निर्माण किया। 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बैंकॉक बैंकॉक में एक संधि पत्र पर हस्ताक्षर कर इसके निर्माण की औपचारिक घोषणा की गई। एक इसमें ईस्ट एशिया, पूर्वी एशिया भी को भी हम इस विषय वस्तु में लेते हैं जो इससे संबंधित है। इसमें प्रमुख देश हैं चीन, हांगकांग, जापान, मकाऊ, मंगोलिया, उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया और ताइवान। अब हम आ, सीधा इस पर आ, आएंगे आ, कि भारत आसियान संबंध है जो दक्षिणी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का जो संघ है उसके साथ जो भारत के संबंध हैं वो किस प्रकार से चले हैं, क्या उतार चढ़ाव रहा है। तो इसमें हम देखते हैं कि भारत का आसियान देशों के साथ संबंध हमारी विदेश नीति का प्रमुख स्तंभ है और हमारी पूरब में काम करो नीति, एक्ट ईस्ट पॉलिसी की आधारशिला है। प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के समय पूरब की ओर देखो नीति की शुरुआत हुई थी, जिसे अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने पुख्ता किया। आज नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार ने इसे पूरब में काम करो की नीति के रूप में अधिक सक्रिय एवं गतिशील नीति का रूप दिया है।
26 जनवरी 2018 को गणतंत्र दिवस पर पहली बार 10 आसियान देशों के राष्ट्र प्रमुखों का मुख्य अतिथि के रूप में स्वागत पूरब में काम करो नीति का ज्वलंत उदाहरण है। चीन से मिल रही चुनौती को देखते हुए आसियान नेताओं का भारत दौरा महत्वपूर्ण है। सन उन्नीस सौ बानवे में भारत आसियान का सेक्टोरल पार्टनर बना। उन्नीस सौ छियानवे में डायलॉग पार्टनर तथा 2002 में शिखर स्तरीय पार्टनर बना, summit level partner. Bharat ASEAN संबंधों को 2012 में रणनीतिक भागीदारी, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के स्तर पर लाया गया। आसियान देशों की अर्थव्यवस्था विश्व की छठी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। आसियान देशों के साथ भारत के व्यापारिक रिश्तों की शुरुआत वर्ष 1990 के दशक में हुई थी। भारत आसियान व्यापार वर्ष 1990 में मात्र 2.4 अरब डॉलर था। वहीं वह वर्ष 2016-17 में बढ़कर 80 अरब डॉलर पर पहुँच गया और मोदी सरकार इसे वर्ष 2022 तक 200 अरब डॉलर तक पहुंचना चाहती है, पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। तो इस प्रकार से ये हमारी उसके साथ व्यापक आर्थिक जो संबंध हैं वो भी इसमें शामिल हैं। व्यापारिक संबंध भी हैं, डायलॉग और शिखर समिट, ये सारा सब एक अच्छी दिशा में चल रहा है। आसियान देश भारत के साथ विभिन्न आर्थिक साझेदारी के साथ सामरिक सहयोग की भी आशा रखते हैं। चूँकि आसियान देश समुद्री सीमाओं पर चीन के क्षेत्रीय व दबावपूर्ण मंसूबों से त्रस्त हैं, इसलिए वे लोकतांत्रिक भारत को अपना समुद्री मित्र मानते हुए आर्थिक संबंधों में उपयोगिता देख रहे हैं।
वो इसके आसियान राष्ट्र हैं। भारत और आसियान दोनों की जो अंतर्निर्भरता, दोनों एक दूसरे में अपनी सुरक्षा को देखते हैं। जैसे समुद्री सीमाओं पर चीन की जो व्यापक स्तर की घुसपैठ है, वो जो दबाव बना रहा है, तो ये आसियान राष्ट्र वो चाहते हैं कि भारत जो लोकतांत्रिक मूल्यों वाला देश है, यदि इस स्तर पर हम सब एक हों तो फिर थोड़ा सा चाइना है उसको बैलेंस किया जा सकता है। नवंबर 2014 में म्यांमार नेपिता में आयोजित भारत आसियान शिखर बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने औपचारिक रूप से पूरब में काम करो की नीति का सूत्रपात किया। ये मोदी जी ने एक कदम आगे बढ़कर ये इस नीति को नए प्रकार से शुरू किया, इसका सूत्रपात किया। और उपसंहार के रूप में हम देखते हैं कि पूरब की ओर देखो नीति दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों के साथ व्यापक आर्थिक और सामरिक संबंधों को विकसित करने का प्रयास है, ताकि इस क्षेत्र में क्षेत्रीय शक्ति के रूप में खुद को स्थापित किया जा सके। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई और इसे पीवी नरसिम्हा राव के शासनकाल में विकसित और लागू किया गया। हालाँकि बाद की अटल बिहारी वाजपेयी और मनमोहन सिंह और अब मोदी सरकार ने भी इसे कड़ाई या फिर कहना चाहिए मजबूती से अपनाया है, वो इसको लागू करने जा रहे हैं। तो ये इस प्रकार से हम भारत और आसियान के संबंधों को व्यापक परिप्रेक्ष्य, जिसमें व्यापारिक भी है, सांस्कृतिक सांस्कृतिक, सामाजिक और तकनीकी का, ये सारा सब इसमें एक जो चाइना को बैलेंस करने वाली बात है, वो भी इसका बहुत बड़ा एक कारण है, फैक्टर है। तो इस प्रकार से ये जो भागीदारी है, ये बहुआयामी है और इन देशों के साथ भारत के यदि और अच्छे प्रगाढ़ संबंध होते हैं इन क्षेत्रों में तो निश्चित रूप से चाइना इस क्षेत्र में दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्र में वो दादागिरी नहीं कर सकता। और आज मैं यहीं मेरी वाणी को विश्राम दूँगा। आप सबने ध्यानपूर्वक सुना तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।